Hello, welcome back to Smart Traders Hub YouTube channel. I am Pawan Patidar and I welcome you to my YouTube channel. आज मैं घर पे था, एक्चुअली दिवाली के लिए मैं घर पे आ चुका था, तो घर पे मैं ट्रेड करना चाह रहा था। मैंने जो पोजीशंस ओपन छोड़ी थी फ्राइडे को, वो आज लाइव हो चुकी थी। पता है, आज जो भी आपको स्क्रीन पर लॉसेस दिखे उसको आप पाँच से मल्टीप्लाई कर देना, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है मैं समहाउ बच गया। मेरी स्ट्रैटेजी वर्क नहीं कर रही थी और ना ही मुझे एग्जिट पॉइंट मिल रहा था। फिर भी मैं ट्रेड लेता ले रहा था, बट उसमें मुझे एग्जिट पॉइंट ही नहीं मिल रहा था, तो मैं उसमें बना हुआ था। एंड एक पॉइंट ऐसा आया जहाँ पर मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार ये पर्टिकुलर थ्योरी वर्क नहीं करेगी, क्योंकि जब आप वॉल्यूम बेस्ड एग्जिट देख रहे हो तो वॉल्यूम तो कहीं मिल ही नहीं रहा है आपको एग्जिट होने के लिए, and you are still in the trade and gradually volume is increasing. वो तो लास्ट में जाके थोड़ा सा ड्रिप हुआ वॉल्यूम, वो तो लास्ट में जाके थोड़ा सा वॉल्यूम जब निकाला ना, उस टाइम पे मेरी पोजीशन थोड़ी कंट्रोल में आई, अदरवाइज फोर्टी थाउजेंड तक लॉस चला जाता। तो जो भी चीज़ें मैं काम कर रहा हूँ इससे मुझे थोड़ा और रिफाइन होने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं ट्रेड तो ले रहा हूँ एंट्री पॉइंट डिसाइड करके based on the some signal, but मेरा जो एग्जिट पॉइंट है वो इतना अच्छे से काम नहीं कर रहा था। And I was solely relying on the one exit point and I was not accepting my like कि जो डाउनफॉल हो रहा था उसको, मतलब एक्सेप्टिंग का मतलब ये होता है ना कि जो का कोई कैपिटल लगा हुआ है तो आपको कहीं पर निकलना है, एग्जिट करना है, वो मैं कर ही नहीं पा रहा था। शुरू में मुझे प्रॉफिट दिख रहा था, फिर उसके हिसाब से मैं आगे जा रहा था। चलिए तो आज उसको ब्रेक डाउन करके देख लेते हैं। मैंने जो पोजीशंस ओपन छोड़ी थी वो जैसे ही मार्केट ओपन हो उसके थोड़ी देर बाद मुझे प्रॉफिट देने लगी and it was giving me good profit. तो वैसे भी तीन कैंडल्स थी, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। फर्स्ट की जो मार्केट की ये कैंडल्स यहाँ तक आई, यहाँ तक मुझे लग रहा था कि मार्केट नीचे चला जाएगा and volume and every signal was giving the same signal कि भाई ठीक है भाई नीचे जाएगा नीचे जाएगा, एंड बहुत ज़्यादा सेंटिमेंट्स वही था। And then it took the U turn, then it started going up. जब वो यू टर्न लिया उस टाइम पे वॉल्यूम ज़्यादा नहीं था यहाँ से और ऊपर जाने लगा। फिर मैं बुलिश था, मैंने बोला वॉल्यूम नहीं है तो नहीं जाएगा, तो मैंने थोड़ी दूर एक पोजीशन भी बनाई, उसके बाद भी एक कॉल स्प्रेड एग्जीक्यूट किया। और वैसे यहाँ पर आ रहा था तो यहाँ पर जाके मैंने बोला ठीक है अपने को सी साइड की पोजीशन को या पी साइड की पोजीशंस को एग्जिट कर लेते, क्योंकि यहाँ पर फिर अपने को वो नीचे जाएगा तो हमको लॉस होना चालू हो जाएगा जहाँ पर अभी प्रॉफिट है, तो वो बुक किया। और जैसे वो बुक किया मार्केट उल्टी डायरेक्शन में जाने लगा। फिर उसको मैनेज करने के लिए मैंने सारी ट्रेड्स ली, उसमें से खाली ये दो सौ दो सौ वाली जो क्वांटिटी दिख रही है ना आपको, ये आज की ट्रेड है, बाकी सब कल की ट्रेड है। ओपन एंड क्लोज पोजीशंस हुई रहेगी, बाकी सब कल की ट्रेड है। And I would I would show you कि कितना आज हुआ है, सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड का लॉस। अच्छा खासा बारह चौदह हज़ार का प्रॉफिट में निकल सकता था, बट मैं लॉन्ग ट्रेड पकड़ने के लिए गया और लॉन्ग ट्रेड पकड़ने के चक्कर में मैंने उसको लॉस में निकाल दिया। तो यहाँ से मुझे एक चीज़ समझ में आई कि यार विदाउट स्टॉप लॉस के चलना मुश्किल है, और अगर आप स्टॉप लॉस के नहीं चल रहे हो तो फिर अगर आप कंप्यूटर पे नहीं हो, मतलब जैसे मैं घर पे था तो मैं मोबाइल पे देख रहा था तो उतना देख ही नहीं पा रहा था, मतलब कब कहाँ क्या जा रहा है, वो सेंटीमेंट क्या होता है, कंप्यूटर स्क्रीन पे एक एक कैंडल बनती है तो अपने दिमाग में चलता है। यहाँ पर मोबाइल थोड़ी देर देखा, थोड़ी देर कुछ बात करने लग गए, कहीं चले गए, and it was not a good trade. अगर आप ऐसा कर रहे हो तो फिर आपको स्टॉप लॉस लगाना है, और वैसे आपको स्टॉप लॉस तो फिर भी लगाना चाहिए, बट मेरे को पॉइंट नहीं मिल रहा है कैसे लगाऊँ करके, कहीं पर स्पाइक आई तो हिट हो जाएगा ये वो। तो I would experiment some stop loss techniques in live trading. Live trading नहीं बोलूँगा, बट जो लास्ट में आपके साथ में वीडियो शेयर करता हूँ उसमें, and I would share my experience also with you. And this was the total trend. And the thing is कि भैया ये लास्ट में ये जो गैप आया ना, इसकी वजह से मैं निकल पाया बस। ये पर्टिकुलर चीज़ ने मुझे exit करने के लिए अच्छा exit पॉइंट दिया, इसकी वजह से मैं सात हज़ार के लॉस पे निकल पाया। And it was eighty seven point एक पाँच मिनट की कैंडल बनी, उसमें निकल गया। बाकी वॉल्यूम का कोई मुझे सिग्नल नहीं मिला, जैसे मैंने एंट्री ली उसके बाद मुझे उतना सिग्नल नहीं मिल रहा था कि मेरे को कहाँ पर निकलना है क्या नहीं निकलना है। तो मुझे लगता है मुझे अपनी स्ट्रैटेजी को और रिफाइन करने की ज़रूरत है, स्पेशली exit पॉइंट, क्योंकि मुझे दो पॉइंट रखने पड़ेंगे कि या तो ऐसा exit मार लो या ऐसा exit मार लो, अदरवाइज़ तो फिर लॉसेस में चलती जाएगी गाड़ी, एंड दैट्स नॉट गुड. और ठीक है, जैसा भी होता है I update you. That was the update for today, and I hope you are doing well, and thank you guys for watching this video.